Hello viewers, welcome to Rihana's recipes. आज हम देखेंगे chicken mayo sandwich दो तरीके में सिर्फ दस से पंद्रह मिनट में बनके तैयार हो जाएगा। आप ज़रूर ट्राई करके देखिए, आपको पसंद आएगी। recipe देखने के बाद आपको recipe अच्छी लगी तो लाइक करिए, शेयर करिए, कैसे लगी मुझे कमेंट कीजिए। मेरे चैनल पर आप पहली बार होंगे तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है, फिर किस बात की देरी फ्रेंड्स, चलो recipes बनाना शुरू कर देते हैं। फर्स्ट हम स्टफिंग बना लेंगे। एक पैन ले लेंगे, गैस को ऑन कर देंगे। अब ये पैन में दो टीस्पून जितना ऑयल ऐड कर लेंगे। ये ऑयल को गर्म होने देंगे। ऑयल गर्म होने के बाद एक टेबलस्पून कटा हुआ लहसुन ऐड कर लेंगे। यहाँ पे मैं सिर्फ लहसुन ही यूज़ कर रही हूँ, आप चाहे तो अदरक भी कटा हुआ ऐड कर सकते हैं। अब ये लहसुन को हल्का सा फ्राई कर लेंगे। अभी फ्राई होने के बाद इसमें दो मीडियम साइज कटे हुए प्याज ऐड कर देंगे। अब ये प्याज को एक मिनट तक फ्राई कर लेंगे। ज़्यादा फ्राई करने की ज़रूरत नहीं है, बस कच्ची स्मेल जाने तक ही प्याज को फ्राई करना है। मैं सिर्फ प्याज ही डाली थी, आप चाहे तो इसमें मन चाहे वेजिटेबल्स भी ऐड कर सकते हैं, जल्दी पकने वाले। अब ऐड कर लेंगे। एक दो सौ ग्राम chicken है। chicken को अच्छे से क्लीन करके इसी तरह छोटे छोटे पीस कट कर लीजिए। छोटे छोटे पीस होंगे तो जल्दी पक जाएंगे, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। पाँच से छः मिनट में chicken पक जाएगा। अब स्वाद अनुसार नमक ऐड कर लेंगे। chicken आप पीसेस थोड़ा बड़े ले लेंगे तो टाइम थोड़ा ज़्यादा लगेगा पकने के लिए, तो इस बात की ध्यान रख लीजिए। अब ये स्वाद अनुसार नमक डालने के बाद अच्छा सा मिक्स कर देंगे ये chicken कलर चेंज होने तक। देखो अब ये chicken कलर चेंज हो गया है। अब ये ढक के चार से पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे रख के पकाएंगे। बीच में एक बार ढक्कन निकाल के दोबारा से मिक्स करके पकाएंगे। इसमें बिल्कुल पानी नहीं डालना है। chicken से आने आने वाले पानी और ये ऑयल से ही ये chicken अच्छा सा पक जाएगा। दो मिनट के बाद मैं ढक्कन निकाल के एक बार मिक्स करके दोबारा से पका दूंगी। अब ये पाँच मिनट तक मैं chicken को अच्छा सा पकाई थी। अब चेक कर लेंगे chicken पका हुआ या नहीं। ये chicken तो अच्छा सा पक गया है। आपका chicken नहीं पका हो तो और थोड़ी देर chicken को पकने तक पका लीजिए। अब इसमें ऐड कर देंगे दो कटे हुए हरी मिर्च। मैं ये मोटी वाली हरी मिर्च डाल रही हूँ, तीखा कम लगेगी, बच्चों को भी अच्छा लगेगी तीखा कम होगा तो। अब तीखा ज़्यादा पसंद करेंगे तो हरी मिर्च थोड़ा ज़्यादा ही डाल लीजिए। अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब ऐड कर लेंगे काली मिर्ची पाउडर, एक टीस्पून जितना काली मिर्ची पाउडर। तीखे के हिसाब से काली मिर्ची को भी एडजस्ट कर सकते हैं। अब ऐड कर देंगे थोड़ी सी कटी हुई धनिया पत्ता। अब अच्छा सा मिक्स कर देंगे। अब ये स्टफिंग बनके तैयार हो गई है। गैस ऑफ कर देंगे। अब ये स्टफिंग को ठंडा होने के लिए रख देंगे। ठंडा होने के बाद अगला प्रोसेस देखेंगे। ये यहाँ पे मैं चार bread स्लाइस ले ली हूँ। ये नॉर्मल bread ही है, आप चाहे तो sandwich bread भी यूज़ कर सकते हैं। अब ये एडजस्ट निकाल लेंगे। आप चाहे तो रख सकते हैं, मैं तो निकाल रही हूँ। बस ये sandwich बनाने के लिए ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, बहुत ही हेल्थी है बच्चों के लिए, आप ज़रूर ट्राई करिए। अभी देखो ये सारे एडजस्ट मैं निकाल दी हूँ। ये एडजस्ट से आप चाहे तो bread क्रम्स भी बना सकते हैं।
अब इस स्टफिंग में दो टेबलस्पून जितना mayonnaise ऐड कर लेंगे। mayonnaise थोड़ा कम ज़्यादा करके डाल सकते हैं। आप mayonnaise ज़्यादा पसंद करेंगे तो थोड़ा एक्स्ट्रा डाल लीजिए, नहीं डालना चाहे तो अवॉइड भी कर सकते हैं। अब स्टफिंग बन गया है। अब एक bread स्लाइस लेंगे, इसमें ये स्टफिंग को ऐड कर लेंगे। स्टफिंग थोड़ा कम ज़्यादा करके डाल सकते हैं। आप ज़्यादा पसंद करेंगे तो थोड़ा एक्स्ट्रा ही ले लीजिए। अब ये स्टफिंग ऐड करने के बाद अब एक bread स्लाइस लेके इसको कवर कर देंगे। कवर करके हल्का सा प्रेस कर दीजिए। बनके तैयार हो गया है chicken mayo sandwich. अब इस sandwich को कट कर लेंगे। इसी तरह भी सर्व कर सकते हैं, आप कट करके भी सर्व कर सकते हैं। मैं कट करके दिखा देती हूँ। बहुत ही यम्मी बना हुआ है sandwich, आप भी ज़रूर ट्राई करके देखिए। अब crispy sandwich बनाएंगे। दो bread स्लाइस ले लेंगे। अब ये bread स्लाइस में स्टफिंग ऐड कर लेंगे। इसके एडजस्ट bread के चाहे तो कट कर सकते हैं, एक bread को चाहे तो टमाटो केचप भी ऐड कर सकते हैं। अब ये bread स्लाइस ऊपर रख के हल्का सा प्रेस कर दीजिए। अब एक पैन ले लेंगे। अब पैन में थोड़ा सा ऑयल ग्रीस कर देती हूँ मैं। आप चाहे तो बटर का भी यूज़ कर सकते हैं। मैं ग्रीस करने के बाद ये sandwich को रख देंगे। ऊपर से भी थोड़ा सा ऑयल ग्रीस कर देती हूँ ये bread स्लाइस को, ऑयल या बटर। हल्का सा प्रेस करते हुए इस sandwich को मीडियम टू लो फ्लेम पे रख के अच्छे से गोल्डन ब्राउन कलर आने तक फ्राई करना है। सिर्फ आधा मिनट में कलर चेंज हो जाएगा, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। और दूसरे साइड पलट देंगे। देखो ये अच्छा सा कलर चेंज हो गया है और थोड़ा चेंज करेंगे इसको भी। दूसरे साइड भी लो टू मीडियम फ्लेम पे रख के अच्छे से कलर चेंज होने तक फ्राई कर देंगे। देखो ये साइड अच्छा सा कलर चेंज हो गया है, तो दूसरे साइड भी पलट के मैं कुछ सेकंड के लिए फ्राई कर देती हूँ। अब ये दोनों साइड्स भी अच्छा सा कलर चेंज हो गई है। प्लेट में निकाल लेंगे। प्लेट में निकाल के कट करके सर्व कर लेंगे। बनके तैयार हो गई ही दो तरीके के chicken mayo sandwich. आप भी ज़रूर ट्राई करके देखिए, बहुत ही आसान है recipe, बच्चों को तो बेहद पसंद आएगा। कैसे लगी फ्रेंड्स फिर आज की recipe? मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको recipe पसंद आई होगी। पसंद आएगी तो लाइक करिए, शेयर करिए, कैसे लगी कि मुझे कमेंट कीजिए। और टेस्टी Recipes के लिए मेरे Rihana's Recipes चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे अगली recipe के साथ। Thank you for watching.